Assalamualaikum दोस्तों यदि आप कतर में रहते हो और कतर के इमतरीन खबरों से में इसा वाकिफ हैना चाहते हो तो ये वीडियो को बिने स्कूप का पूरा देखिए चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल अकन को प्रिस कर लिजिए ताकि आन पर पब्लिक स्कूल प्राइविट स्कूल जितने भी वहाँ पर है उसे 100% कैपेसिटी के साथ खोला जाएगा 30 जनवरी से तो यानि दोस्तों दो दिन के बाद लगभव जितनी भी स्कूलें हैं कॉलेजेस में सभी को खोल दिया जाएगा सभी बच्चों के आने की अनुमत कर दिया गया है अगली ख़बर दोस्तों जो आ रही हो साथियों MOPH की तरफ से आ रही है MOPH की तरफ से दोस्तों एक नया लिस्ट निकाला गया है Red List Country के बारे में Green List Country और Exceptional Red List Country के बारे में List निकाली गई है तो यदि इसके बारे पुरे डिटेल के साथ आप देखना चाहत है बंगलादेश, इजिप्ट, इंडिया, नेपाल और पागिस्तान पहले सी इसमें सामिल है वहीं पर यदि Red List Country के बारे में बात करें तो लगबग 86 कंट्री दोस्तों एड हो चुका है जिनमें से बहुत सारे कंट्री पहले से एड थे और कुछ कंट्री को और एड किया ग गया है अब Green List Country के बारे में बात करें दोस्तों लगबग 117 कंट्री यों को वहाँ पर Green List में डाला गया है जिनमें से इस बार जो कंट्री को डाला गया है अफगानिस्तान, एरजन्टीन, बहरीन, ब्राजील, चाइन, क्यूबा, इरान, जपान, मलेसिया, मेक्सिको, ओमान फलिस्तीन, रसिया, सिंगापूर, सिरिया, वैटनम इस बार दोस्तों इन सभी को डाला गया है अगली जो अपनेट दोस्तों आ रही है वो साती आ रही है मिरिश्ट्री ऑफ आउकाफ के तरब से मिरिश्ट्री ऑफ इंडॉर्मेट आउकाफ एं इसलामिक एफेर के तरब स बस आपके मोबाइल पर होना चाहिए, डाउनलोड होना चाहिए, बाकी आप लोग यदि ग्रिन सो करता है तो आप लोग इंट्री ले सकते हो अब सातियों बात करें तरब लोग COVID-19 की ताज़ा अपडेट के बारे में तब तक वहाँ पे 56,92,705 लोग को COVID की वैक्सिन दी जा चुकी है 24 गंटा में 37,428 लोग को दिया गया, टोटल वहाँ पे बूस्टर डोस के बारे में बात तो 7,4,321 लोग को अब तब भूस्टर डोस वहाँ पे दिया जा चुका है अब तक वहाँ पे 2,97,166 लोग रिकवर हो चुके है 24 गंटा में दोस्तों बताना चाहूँगा आपको 3,985 लोग ठीक हुए एक्टीब केस होँए वहाँ पे 33,43 है और यदि हम लोग 24 गंटा में बात करें केस आने की तो लगभा 200 केस आया जिनमें से 16,79 लोग कतर में केस पोजिटिव आया है 535 लोग जो है वो ट्रैबलर थें 24 गंटा में एक लोग की मौत हुई टोटल हुआ पे 630 लोग अब तक करोना वाइरस से मारे जा चुके है तो दोस्तों यह पुरी ताज़ा अप्डेट थी COVID-19 की और यदि कोई भी आपको स्वास को लेकर प्रॉबलम हो रहा है तो 16000 पे आप कॉल कर सकते है अगली जो अप्डेट दोस्तों आरी साथ ही बताना चाहूँगा आपको कतर नैसनल लेबरेरी को फिर से ओपेन कर दिया गया है जो टाइमिंग थी वही टाइमिंग रखा गया है लेबरेरी जो ओपेन होगा सेटेडे से ठस्टे तक सुबह 8 बेस लेकर 8 बजे रात तक और साम 4 बेस लेकर 8 बजे रात तक फ्राइडे को ओपेन होगा तो दोस्तों जितने लोग भी वहाँ पे जाना चाहते हैं library में जा सकते हैं बस वही होगा दोस्तो fully vaccinated आप लोग होना चाहिए तो यह कुछ update थी कुछ खबर थी जो कतर से आ रही थी मैंने अप तक share किया असा करता हूँ आपको वीडियो अच्छे लगी हो वीडियो अच्छे लोगी वीडियो को लाइक करें दोस्तों साथ share करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सकें मिलते साथ युनेक्स टूटे पहले आफिसेंट